बात के तिहास की सिरीज में आज हम लोग वैदिक सभेता पढ़ेंगे, आज हम लोग वैदिक काल पढ़ेंगे, वैदिक काल बहुती महत्वण और यहासे परिक्षा में शवाल आते हैं, प्राचिन भात के तिहास की सिरीज में एक महत्वण स्थान रखता है, बदलती सभेता संस्किती के बीच का आधार अस्तंब है अध्यन कितिश्चिगोण से बाट कर पड़ते हैं रियुअर इशापूर, उसके बाद उत्तर वयदिक का, कहीं के इस से उत्तर रियुअर्ग वियुअर्वी पड़ते हैं, यह यूम कह सकते हैं कि 15,000 इस्यापूर से लेकर 600 इस्यापूर के मद्द के वैदिक कल या वैदिक सभ्यता को हम दो भागम डिवैड जो करते हैं, दोनों का अध्धन हमारे लिए महत्पूर है, यहां से परिछाओं में सिदे सिदे प्रशनाओं सवाल आते हैं, शिंदु सभ्यता के पतन होने के बाद, जो नवीन सभ्यता का विकास हुआ, जो नई सभ्यता पनपी, उसकी संपूर जो जानकारी है, हमें वेदों से मिलते हैं, इसलिए इस काल को वैदिक काल कहते हैं, और इस सभ्यता को वैदिक सभ्यता कहते हैं, इसके जो निर्माता थे वो आरे माने जाते हैं, आरे संस्कित भाषा का सब्द है, जिसका मतलब होता है स्रेश्ट, आरे भाषा सूचक सब्द है, जाती सूचक नहीं है, आरे भाषा सूचक सब्द है, जिसका अर्थ स्रेश्ट होता है, ये कोई जाती सुचक नहीं है मैंने आरे कोई जाती नहीं थी कई बार लोग सवाल पूशते हैं कि क्या आरे कोई जाती थी जी नहीं आरे शंस्कित भासा का सब्द था जिसका मतलब स्रेष्ट होता था और ये भासा सुचक सब्द है न की जाती सुचक आर। अपने घ्यान को शुन कर एक पीडी से दूसरी पीडी तब पहुचाते थे। जैसे अगर मैं सेशन को पढ़ा रहा हूं, आप इससे पढ़ते हैं, अगर नोट नहीं करते हैं, अगर आप इसकी नोट्स नहीं बनातें, तो जितना सुनते हैं, उसमें याद रहता, बनाये दूसरी पीड़े को ट्रांसफर करेंगे तो तो पढ़ेंगे जब हम उचानद के मादध्यां से पहुचाते हैं को इसे नहीं हो सकता कि उतना आपको यादव और आने वाली पीड़ी को पढ़ाएं वही और उस पीड़ी को पढ़ाएं कही तो यहां पर यह dhyaan कि आरी जो अपने ग्रां को सुनकर एक पीडी से दूसरी पीड़ी दफ हुचाते थे क्योंकि उन्हें लिपि का ग्यान नहीं था, उन्हें लिपि का ग्यान नहीं था, हम लोग पढ़ते आ मतलब आप क्या समय है, मैंने उस समय लिपि का ग्यान नहीं था, इसलिए वैदिक shipt को हम सुरूति baba видно के थे, इसमें क्या कहते हैं, कोई से कहते हैं। तो कोई से पूछ ले कि वेजर सुरुत उसलिए के नाम से जानते हैं इसका एक नाम शहिता भी है इसका एक नाम क्या है अगर कोई पूछ ले कि विया शहिता क्या है तो आप उसका जवाब आसानी से दे पाएंगे अब उसका जवाब क्या है आसानी से दे पाएंगे कि शहिता क्या होती है साहिता मायने हम सुर्टिश शाहित्स को वेदिक शाहित्स को दिखिक की नाम से वी जानता है अब एक सवाल आपके मन में आएगा कि सर हम यह जानना चाहते हैं यह हम पढ़ना चाहते हैं कि जो वैदिक सब्विता था यह इसका अध्यन कैसे करें या कैसे इसका अध्यन हो सकता है तो आईए हम लोग जानते हैं कि वैदिक सब्विता के अध्यन के साच के सुरोत क्या-क्या थे यह आपके परिक्षा में पूछा जाते हैं और हम उनमें लाक्षर भी देते रहेंगा और आप साती साथ नोट्स बनाते चलेगा वैसे पूरी पीपीटी को भी हम लोग पढ़ेंगे लेकिन मैं चाहूंगा कि आप हमारी क्लास में इस सेशन को लिखते चलेगा ताकि आपके पास खुदका नोट्स बनके त्यार हो जाए और अगर आपके पास नोट्स नहीं बनके क्या साच थे माने अन देखना होगा वैदिक शब्धता अगर हम यहां पर लिख दें वैदिक शब्धता के अध्यान के अध्यान के अध्यान के साच कि अभी साच थे हैं इसके जो साच थे वो दो थे अब आपके मत में आगा कि सर दो कौन कौन से थे क्या आप बता सकते हैं कि दो साच कौन कौन से थे बताए इगर आपको जानकारी हो तो बताए एक पुरा दूसरा शाहित्तिक सास था पूरा ताक्तिक मैं का रफ्राल क्या था पूरा ताक्तिक आपक्षे था यह परिंट्चा में पूंचका orama दूसरा साहित्तिक साथ दूसरा है कि साहित्तिक साच भी लिखा जा सकता है तो थोड़ा सा कि बनाने में थोड़ा से दिक्कत होता है साहित्तिक साच पूरा तात्विक साच में भी तीन प्रमु खेडिंग आप चाहे तुसे लिख सकते हैं एक था चित्रित धूसर मृत भान्ट लिखना चाहर तो लिख ले वरना हम इसमें पॉइंट बनाकर आपके लिए लिख दें जो लोग भी देख रहे हैं यहां पर हम अगर नंबर एक करेंगे तो चित्रित धूसर मृत भान्ट जित्रित धोसा मृत्भान यह परिक्षाओं में खूब ज्यादा पूछे जाते हैं जित्रित धोसा मृत्भान था अब अगर हम देखिए दूसरा यह भी आपकी परिक्षा में पूछ लेते हैं यह बोगाज काई का अभिलेग जिसे हम मितनवी अभिलेग कहते हैं अगर आप लिखना चाहें तो लिख लेए वैसे आपकी मर्जी जो लोग इस वीडियो को देख रहे हैं उनके लिए काफी महत्यपूर है दूसरी पैंट के में बात करू तो बोगाज काई काई यह अभिलेग है मोगाज काई अभिलेग इसे और नाम से रहांते हैं उसे हम मितनवी मितनवी अभिलेग मैं इसके बारे में बता देता हूं बहुत ज़्यादर तो नहीं पूछा जाता है लिए फिर भी अब अपने अध्यान के लिए देख रहा है न बोट पे अब कीसरा नंबर है अगर इसकी बात करें तो इसका जो ग्यांत हुआ था यह शोला सो बीशी यह शोला सो इसा प्यूर में अगर भोगाज काई था यह चौदौ सो बीशी है तो हम लोगों ने देखा कि बैतिकशता को अध्यन करने के लिए हम दो प्रकार के सच हमारे सामने मिलते हैं या इतिहास में अध्यन करने को मिलते है जिसमें पहला पुरा तात्रीग साच धूसरेraste को न लोगों ने देखा जिस्वें कि पृतात्रीग साक्ष में सुझतल से द्भाण नहीं लोगों कई बार फढ़ा और आपको ग्याद भी होगा वैसे मेरा शावाल आपसे क्या है कि में द्भाण नहीं क्या है जब आप सभी क्याने चाहिए मैं द्भाण नहीं है दूसरा इसमें जो था वह आज का यह प्ले जिसे हम मितनिवे लेक के नाम से जानते हैं 1400 इशापूर में अगर इसमें लिखना चाहिए अगर कुछ हेडिंग बनाना चाहिए तो लिख सकते हैं इसमें खत्री और मितनिवी कभीलों इवं इंद्र मित्र वरूर और नासत्य वैदिक देवताओं का उलेक है लेकिन इसमें अगनी का उलेक नहीं इसमें क्या है कशी अभिलेक को बारे में यह 1600 इसापूर में बनाना इसरे ज्रे घ्यात होता है कि एरानी आरियो की एक साका भारत आई थी ये सवाल पूछा गया है परिक्षा में कि कहां ये पता चलता है कि एरानी आरियों की जो साका थी एरानी आरे की एक साका भारत आई थी ये कैसे पता चलता है ये कसी अभिलेग शौलोस इशापुर वाले से प्रापत होता है तो ये आपके लिए बहुत इंपोर्टेंट है य साहितिक साच जब भी साहितिक साच का नाम आता है एक नाम अपके जिहन में जाता है जिसका नाम है रिगवेद कितने लोगों ने रिगवेद को पढ़ा है या मतलब सुना है रिगवेद के बारे में कमेंट करके जबाब दीजेगा हाँ वीडियो को शेयर कर सकते हैं जो भी गुल दस मंडल हैं कितने मंडल हैं दस मंडल स्य आपके लिए इंपॉटेंट हो जो लोग यह पपना रहा है है मंडल कितने थे सुक्तियां भी पूछ ले घाती हैं इसमें सुक्तियां कितनी थी तो सुक्त जो थे millor एक हजारफ्थाईस थे यह दोनों इंपोर्टेंट है यहां दोनों से परिक्षाओं में शावाद पूछे जाते हैं हम लोगों ने देखे लिए कि शहित्तिक साच में हमें जो पहला मिलता है वह रिगिवेद मिलता है जिसमें 10 मंडल थे 2018 था पहला दस्वा मंडल बाज में जोडा गया पहुत इंपोर्टेंट है लिख रहा है अगर नोट कहें लेख लीजेगा कि रिगिवेद में पहला और दस्वा जो मंडल था यह बाद में जोडा गया और सबसे पुराना साथ्वा मंडल था पूछा जाता है परिक्षाओं मे यह कौन मानता है यह मैक्स मूलर मानते हैं यह बहुत इंपोर्टेट है और मैं चाहूंगा कि आप लोगा नोट बना रहे हैं तो अब इसे लिख लीजेगा या इसे नोट कर लीजे एक बार यह भी सवाल आता है कि मूल निवास क्या है तो आरियों की मूल निवास में बड़ में लिख सकते हैं और है मूल निवासि क्या थे मूल स्थान और Danny मना है है और लेकर मूल अस्थान क्या है मत क्या है जैसे सब्सक्राइब कौन बांता है नाक्र संपुछा था यह किसका मानना था यह बाल गंगादर तिलग जी का मानना था प्रішत तो तो क्यों ओर वो तिए सय तSabaz यह कौन मानन रहा था यह द्यानल सचवत्ति मांन रहेति यह मैकस्मूलर मानते थे षाव्यां मानते ढकिसमूलर मानते थे पंदराई के ऌक रिजी और सर्मा के के सर्माक्री थे वह हीमाले श्याय है तो अर्यो के मूड आस्थान तो इसका जो सबसे प्रमाडिक मत्रवAJम उसका में मद्स एसिया में triple बैक्टरिया अथ्वा आलपस परवत के पूरभी में यूरेशया को मान हैं माने आर्यों के मूल अस्थान करेद्ट च्छेट्र आलपस परवत को पूर्वी छेट्र जिसे यूरेशिया माना जाता है वो मैक्स मुलर ने माना है उसे, अब कुछ कॉमन बात आपको जाननी है और कोसिस करना लिख सकते हैं तो लिख लीजेगा, जैसे रिगिवेद, जो रिगिवेद था, रिगिवेद में एवं इरानी ग्रंद, रिगिवेद एवं एक इरानी ग्रंद जिसका नाम जिद आवेस् जिद आवेस्था में कई समान्ता मिलती है, जैसे वैदिक इंद्र, वायू, ये मित्र आवेस्था के इंद्र, वायू, मित्र आदी, जिद आवेस्था जो इरान का ग्रंद है और रिगिवेद दोनों में समान्ता मिलती हैं, एक बात और आपको जानना है, कि बाइबल में कहा गया है कि संसार की जो रचना होई है, पुरे दुनिया की जो रचना होई है, वो 23 अक्टूबर 4040 पूर को मानी गई थी, कम मानी ग 23 अक्टूबर? बारत में आजयोगा जो आगमन सबसे पहले सब तसे अंदो प्रदेश में हुआ था इसके बाद अगला जो पढ़ा था उनका कुरुषेत्र श्रस्वति और जो दुस दती नदियों के बीच के प्रदेश में थे जिसे मनुश्मिति में ब्रह्मा वर्त कहा गया था इसके बाद गंगा यमना दौपर कब जा किया जिसे ब्रहमरिशी देश कहा गया आगे बढ़ा कर हिमाला यह जो बिंधा चलके परोतों के बीच के छेत्र को भी चुना उसे मद्ध हिमाले या मद्ध देश पुकारा गया थ इस पकार हम लोगों ने देखा कि कई चीजे हमें उलेक मिलती हैं आगे चलकर हम देखते हैं कि बिहार तक आर्य पहुझ गये और इस समचे छेत्र को हम आर्यावत नाम रखें संपूर जो छेत्र था उसे आर्यावत नाम रखा गया तो कुछ ऐसे की पॉइंट भी मिलेंगे जो हमको लिखना जैसे वैदिक शाहिताओं में 31 नदियों का उलेक है उसमें 21 नदियों का जिक्र है रिग्वेत के नदी शुक्त में 21 नदियों का उलेक है सबसे महत्पुन नदी शिंदू सबसे ज़्यादा बार उलेक है सबसे पवित्र नदी श्रस्वती है इसे नदी तमा नदियों की माता खा गया है गंगा का एक बार और यमुना का तीन बार उलेक हुआ है आगे हम इस सेसन में सीरीज में कुछ नदियों के जो नाम है हम उसे पढ़ेंगे और यह जानेंगे किनकी नदियों के नाम क्या क्या थे जैसे गोमल गोमती नेदी को कहा गया प्राचीन नाम उसका गोमल था और आज का नाम गोमती है आज का जो गंड़ा का उसे प्राचीन नाम उसका सदानीरा था जेलम का प्राचीन नाम वितस्ता था तिनाप का प्राचीन नाम आसकिनी था और घगघर रच्छी चित्तक जिसे आज ह उसका पुरान नम सस्वती था तुछ का विपासा रावी का परुषणी तो इसका विपासा रावी का परुषणी जेहलां नदी शुक्त में वाणित पहली नदी गंगा उस नदी सुक्त में पहली नदी वाणित है वह गंगा उसे अंतीम नदी गोमल है जिसे आज का हम गोमती नदी कहते हैं अब हम इस सेशन के स्लाइड पर चलते हैं ताकि हम आपको स्लाइड के माध्यम से अन्य चीजों को बता सकें और समझाने का प्रयाश करें अब यहाँ पर हम और आप देखेंगे कि जो वैदिक काल था जो वैदिक सभिता बहुत ज्यादा पूछा जाता है आपकी परिक्षा आप इसे नोट्स बनाते हुए आगी पर लेकिस वीडियो को शेया जरू करिएगा लोगों तक पहुचाईएगा अब यहाँ पर दियाग्राम वो ध्यादा देखेगा आगे जहां लोग पढ़ेंगे तो इसकी बारे में हम लोग और अच्छे से जान पाएंगे जैसा कि मैंने उपर भी आपको बता रखा था या उपर मैंने भी आपको समझा रखा था ठीक जा गया है पहला है इश्मिती और शूति क्या है एक संस्कृत सब्द है जिसका अर्थ होता है याद रखना शूति का मतलब क्या होता है तो यह वैदिक काल के ध्यान दिजेगा अपके सामने कुछ वैदिक शाहित्तमें शूति एक संस्की सब्द जिसका मतलब शूना आ गया इश्मिती और शूति अब इसमें भी अमलोग देखेंगे शूति की रचना सांसारिक संतों द्वारा शुनी और प्रशाइद की गई थी शूति की रचना जो शूति थी द्यान दिजेगा यह एक संस की सब्द है जिसका मतलब सुना गया मने शूति की रचना सांसारी संतों द्वारा सुनी और शूति की गई थी रिगवेद यजुरुवेद शामवेद अथरवेद रमण आरण और उपलिशत यह बहुत इंपॉर्टेंट है आप इन्हीं स्कीन सॉट कर सकते हैं इन्हें रिगवेद सब्से प्रमुग अध्याय में चैकते अब हमसे पहले हैं कि सबसे पूराना वेदाध यह क्या हैं सबसे पुराना वेदे रिगवेद सब्से अर्थ होता huh ज्ञान की सुस्ति गन्ना रिगिवेत की जो रचना है यह 1500 से लेकर 1000 इशापूर के मत्य माना जाता है कि यह 1500 इशापूर से लेकर 1500 रिक का मतलब होता है चंदो या चंडो से युक्त मंत्र एक ऐसा वेद ऐसा ज्ञान है जो रिचाओं में बदा है किसे बदा है रिचाओं में बदा है जिस कारण इसे हम रिगवेद कहते हैं रिगवेद में कुल दस मंडल है एक हजार अठाइस मंत्र है जिसे शुप्त कहा जाता है इसमें 10600 इसलोग है कई बार इसमें 10580 मंत्र इसलोग कहा जाता जिसे लगबग 600 इसमें नववा और दस्वा मंडल बाद में जोड़ा गया नववा दस्वा मंडल बाद में जोड़ा गया जिसे हम छेपक कहते हैं क्या कहते हैं छेपक अगर सवाल आपके परिच्छा में आ जाए कि छेपक क्या होता है तब क्या बताएंगे छेपक क्या होता है मनिए छेपक का मतलब यह होता है कि नवा दस्वा मंडल बाद में जोला गया है जिसे हम छेपक कहते हैं इंग्याराव बाल खिल कितने सब्सक्राइब गया परिक्षां है अधर लिखना लिखी जएगा नहीं तो कोई बात नहीं बाल खिल लिखिए अ पाल खिल लिखिए लोस्त कि कि आपके प्राची निविंव प्रमारिक है जिसमें सबसे ज्यादा प्राचीन है मनिन दूसरा और साथवा मंदल क्या है प्राचीन है जिसमें सबसे प्राचीन मंदल जो है वह सब्सक्राचीन मंदल सात्वे मंडल को हम देव मंडल कहते हैं दो से सात्वे मंडल को वंस मंडल वह देव मंडल कहते हैं जो आपके परिच्छाओं में खुब ज़्यादा पूछे जाता है आगे हम लोग देखें किसकी स्किन्सॉट कर लीजेगा आप लोग रगिवेध के जो मंडल है, उपर मने आपको बताया सबसे लंबा पहला सबसे लंबा नकolie सबसे लंबा मंडल है, जो कई बार अपके परिक्षु में पूछ लिए ज़ाते हैं हम लोगों नि आ सबसे नया सबसे लंबा मंडल मंडल दूसरा से शाथ मंडल मनल दो से साथ मंडल सबसे पुराना और सबसे छोटा भी है मंडल तीसरा इसमें गात्तरी मंतर शामिलें कि अ अगर मैं इसके बारे में बात कुर तो साथ आप रिशे लिख सकते हैं समझ सकते हैं कैसे वेद त्रही को क्या कहते हैं वेद त्रही कहा जाता है मंडल जो है रिशियों के नाम को समर्पित जो दूसरा मंडल है कि इंद्र देवता को तीसरा मंडल विश्वामित्र किसको समर्पित है विश्वामित्र को जिसमें गैत्री मंद्र है जो है जो छट्वा मंडल को हम सत्व मंडल को हम वक्षिस्ट मंडल कहते हैं वक्षिस्ट मंडल लेखना चला लख लीजाएगा यह वसिष्ट को समर्पीत है यहां से परिक्षा में पूछ लिया जाते हैं और अच्छा वसिष्ट वसिष्ट को समर्पीत है इसमें दस राजाओं की लडाई का वरण है मनें दस राग की युद्ध का इसमें दस राग युद्ध का वरण है किसमें सात्वे मन्डल में सबसे पुराना मन्डल है वसिष्ट को समर्पीत है आठों मन्डल जो है यह करण और आंगीरस वंसी का वरण है इसमें बिदुसी इस्त्रियों के नाम लोप मुद्र घोसा अपाला आत्रे विश्वारा आदी शामिल है कि जो नावों मन्डल तो शोम देवता को समर्पीत है आपके मन में आया गे पहला समांडल अब तों बताए ही नहीं कि है पहला देवताओं पहला दस्वां मन्डल जो है देवताओं और रिश्व की वेविता का वाड़न है दस्वे मंडल में वयवस्त मनु का उलेख मिलता है तो हम लोगों नहीं पर देखे लिए कि प्रवुख मंडल से किस प्रकार किसका समंत परिच्छा में पूछ ले जाते हैं अगर आप में जो बतार था कि लिखते चलेंगे तो आपका खुद का नोर्स भी बनकर त्यार होगा मंडलों के प्राप्तिविवरण अगर देखे पहला मंडल था तो पुन यवग परदान कर चांका मैं इसका पैर कड़ जाने पर अश्विंद्योता ने भादों का पैर तो कहीं ने कहीं यह आपके परिच्छाओं के लिए भी खापी हद तक उप्योगी भी तो यहाँ पर आप रिगवेत देख पा रहे हैं जो आपके परिच्छाओं के पूछे जाते हैं तो अब हम लोगों ने देख लिया रिगवेत के मंडल नौवे मंडल में यह सोम को समर्पित उपर मैंने आपको बता दिया मंडल देश में पुरुष शुक्त नास्दी शुक् चलि तो यहाँ पर रिगवेत में कुछ महत्त पूर्ण चेज हम लोगों ने पढ़ लिए महत्य पूर्ची इंग ने Godless मंडलों का अरम अग्णी इस्तुती था मनेजिए वंसे मंदलों का अरंब अगनी की संत्थिती से होता था देखि वेद में पटूल 5 साख आए है। से काही कौन उप्लब्ध है साकल सहिता है वास्कल सहिता है आसवालन शहिता है शंखापन सहिता है मंदूप के शहिता है य glare सो अभीए आधि प्वालारा इसे मूलु वादिक शायत कैसा मान शायत क्या अगर उसको लिखना चाह warned कि आपके काम आ जाएगा तो जो लोग भी देख रहे हैं जिसे अगर मैं लिखना चाहों तो एक चीज मिलेगा कि मूल वैदिक शायित कौन से है江 मू लू मूर्डिक शाहित्य अगर मूलवैदिक शाहित्य की बात करें तो कुछ नाम आपके जहन में आ रहे हैं वेद कई पर परिच्चम कुछ लिए तो वेद कितने हैं तो वेद आपके चार जानते रहे हैं ब्रामण कितने हैं आपधा प्रिच्च पुछ ले हैं यह कितने परिच्चंप पूछता आये सब bिलों कि इन्पोर्टेंट है यह कितने रहे अब कि उर्षक कितने भी अ इशे और किस नाम से जानते खुल अर्वस नाम्से आं 108 व्यदान कितने है 108 तो हम लोग उन्हें देखा कि जो मूल वैदिक शाहित है उनकी संख्या चार है वेद चार है ब्राम्हड आठ है अरेड़क्षा है उपनी साथ 108 इसे व्यदान कहते हैं लेकिन इसके साथ-साथ हम अगर बात करें कुछ और चीजह में पढ़ने को जानने को मिलती है सामाने शाहित क्या है वैदिक काल की सामाने शाहित हैं हम देखते हैं सामाने शाहित में क्या-क्या चीजह हम लोग को पढ़ने को क्या-क्या चीजह यहां से जानने को मिलती है अगर हम सामाने शाहित की ब कि दर्शन वेदांग कितने कर बताएगा दर्शन कितना अच्छ अन्य वेदांग विछ यह दर्शन विछ इस सुत्र साहित ते कितने हैं अब सुत्र साहित ते उसके बाद कि महा काव पुछे आते हैं महा काव क्या है बहुत ज्यादर इंपोर्टन ने अच्छ नाम को बता सकता है कि पुरान कितने हैं पुरान कितने हैं इसको बाद श्मितियां कितनी हैं कितने लोग श्मितियां बता सकते हैं मुख्य रूप से साथ है मुख्य रूप से तो यहां से हम लोगों ने देखा कि यह आपके लिए महत्पोने कि मुल वैदिक साहित जो है वेद ब्रह्मण आरेनक और उपनिशद और श्मान साहित में वेदांग दर्शन शुत्र साहित महा काव पुरान और इश्मितियां जो प्रायाक के परिक्षा में पूछ ले जाते हैं ब्रह्मण गरंथ उसका परोहित भी होता है तो हम लोगों एकदम अच्छे से पढ़ लिया तीसरे मंडल में मैंने पढ़ाया था और मैं आपसे पूछना चाहूंगा कि तीसरे मंडल में क्या चीज़ आपको पढ़ने जाने को मिली थी अच्छे गाता है और गोपत का प्रहमा है पूछा जाता है और मैं चाहूंगा जो चीज़ पूछने वाली चीज़े वह आपको लगभग लगभग रटी रहे है घाएत्री मंद्र का उल्लेक इस मंदल में था तीस्रे मंदल में था किसमें इसमार को तोा कि साथ वनडल जो था कई बार पूछ ले घाता है साथवे मंदल से अगर आप का जिक्र किया गया है तो गुरुकुल में चात्र मेधा की तरफ तराटे थे मतलब यह था कि उस समझ सिच्छा पत्थी थी गुरु बोलता सिस उसे याद करते हैं मनें मौकिक क्या जिक्र रिगिवेत के सात्मे मंडल में क्या गिया जो आठवा मंड़ पूछा जाता अठे मंडल में नवा मंडल क्या है कि कर्म आदाज वन विवस्था का पता चलता है कि मैं कभी हूं मेरी माता आटा पिसने वाली हैं मेरे पिता वैद्य हैं अर्था कोई भी व्यक्ति कोई पेशा चुनने के लिए सुद्धा मने जो नवा मंडल था न वरिक वे देखा इसमें कर्म प्रतीत होता है स्पष्ट होता है जो दस्वा मंडल था यह प्राचिंत मुलेक इसी मंडल मिलता है कि भारती तिहास में सुद्र वैश्णों की प्रथम बार्चर्चा भी मिलते हैं तो कहीं ने कहीं जो रिगिवेद था या कि परिक्षा के लिए कापी हत्ता उप्योगी औ महत्त पून भी था विजाग पुर्ष के मुक्से ब्रह्म भजा में छत्री जैंग्णा में वैश और पैर में शुद्र थे यह अपने चित्र भी देखा होगा तो इस तरह से सवाल भी परिच्छा में कई बार आये हैं और कई बार पूछ ले जाते हैं को तो वेद कितने लोगों ने देखा कि वेद जो चार थे उन चारों वे दो में वेद लेखन का प्रकार पूछ लेत कि कि सबह से रही या हम बताने का प्रौश करें अगर वेदों की में बात कुरों तो कितने इसरी लौग से प्रेसे olan स्क्रार चाहिए उन वेदों के बारे में लिखना है तो लिख लिए आप लोग सभी लोग जानते हैं रिगवेद उपर में काप्तफी देर से रिगवेद की चर्चा कर रहा था और यह रिगवेद किसमे थे पद्ध में है उसके बाद जो दूसरा वेद है यहां से परिछाम सवाल आते हैं आप लोग इसे चाहें तो लिख सकते हैं अब यह जो रिवेद किसमे था कोई बदा सकता है पद्ध में और हुआ अब तीसरा जो वेद था उसका क्या नाम था शाम वेद फिर लास्ट वाला क्या था अठार वेद तो जो श्राम वेद था वो किसमे था यह पद्ध रूख में था यह अंसिक अंसिक पद्ध रूख में कई पर यहां से भी सवाल आते हैं अगर आप चाहें तो पढ़ लें मतलब रिकुवेद पद्ध में यजुरुवेद पद्ध का दोनों में था शाम वेद पद्ध में था अठर वेद आंसिक गद्ध में था like यह जो वेद था उन्हूं़ गोशन लिखет लिया अब यहां पर Sarah gelecek बात्ता आ ओल्यक पुषक्षेंट के बाद को पुष्ड लागता है मैंने बताया था वैज Tamam जूजर पध्धु और घद्य में लिखा गया है दिसका भ्रहु गरंगत जärtतरी सत्पतत अधर वी इसके पुरोहित थे शाम वी बद्ध में लिखा गया था 25 टंडए कहें के जैमनी संट 20 उद्गाता इसके जो पुरोहित उद्गाता थे अधर वेद आंसर ग्रुप से गद्ध में लिखा गया जैसे कि मैं उपर बताया इसके ब्राम्हर गरंत गौपत थे और इसका पुरोहित ब्रह्मा थे अथरवेद खाल अब यहां तक किसी को कोई सवाल हो तो पूशक्ता है वरना हम लोग आगे चले अब यहां से एक छोटा से टॉपिक हम लोग लेकर पढ़ेंगे कि आर्यों की सभ्यता कैसे थी आर्यों की परंपरा जीवन का धार मैंने अब हम लोग छोड़ी शेड़ी डालेंगे और क्या थे क्या मन में ऐसा आया आर्य आर्य थे क्या दिख रहा है आपको नहीं दिख रहा है क्यमा आर्यों होगी क्या दिखेंगे आरे आरे पढ़ने जा रहे है अब लोगोंने बता ही नहीं आरे आरे पढ़ना है हम आरे के बारे में क्या पढ़ने जा रहे है क्या आपके मन में है हमार के बारें क्या पढ़ेंगे आप यहां पढ़ेंगे आर्यो की सब्यता हम पढ़ेंगे आर्यो की सब्यता आर्यो की परम्परा आर्यो की परम्परा यह भी पूछ रहा जाता है कई बात जीवन का आधार आरियो की अच्छा आरियो का था यह फिर आरियो का यह लगा लीज़ेगा आरियो की संस्कृती ही इस पर आप कॉल या वाट्शेप करके जनकारी ले सकते हैं यहां पर सभी नोट्स आपको मिल जाएगी अगर आप चाहें तो वहाँ पर सभी नोट्स है वही मिल जाएगी और आप क्राफ्द भी कर सकते हैं आरियो की जीवन का मुख्य आधार तो आरियो की जीवन की मुख्य आधार था वो पशू थे वो पशू चाहाण थे उनकी जो अर्तिवयोस्ता में नगरी जीवन की जो शबिता थी वह सून्नी थे और ग्रामिर सबिता अधा थी अरियो का मुख्य पशू URL गाय था जिनका रिग्वेद में लगबाई 176 बार जिक्र हुआ है उनका जो पालतु पशु क्या था गाय जिसका जिक्र रिग्वेद में 176 गाय सबसे पवित्र पशु था शंपत्तिक का मुख्य आधार भी गाय थी इसलिए युद्ध का कारण भी गाय थी मनें आर्यों के समय युद्ध का कारण था वो भी गाय थी वो भी क्या थी गाय ही थी गायों के लिए होने उमारे युद्ध के लिए गविस्ट जैसे सब्दों का प्रयोग है कौन सा गविस्ट लिख लिएगा गविस्ट ये बहुत बार परिक्छा में पूछी गविस्ट मतलब गायों के लिए युद्ध गायों के लिए युद्ध कविस्ट गायों के बाधने क्या स्थान को गोत्र कहा गया एक सब्द था गोत्र मैंने गाय को बाधने वाला जो अस्थान था उसे गोत्र कहा गया पुत्री को दोहिता कहा गया अर्थाथ गाय को दोहने वाली क्या दोहिता लिख लीजेगा सभी लोग किसे कहा गया पुत्री को मानि गाय को दोहने वाली दोहिता कहा गया क्या कहा गया दोहिता कहा गया तो कहीं कहीं हम लोगों ने देखा कि आर्यू किस प्रकार हमारे लिए उप्योगी थे अर्यू की बारी हम लोगों देखा गविष्ट मैंने गायों के लिए युद्धोता तो मुक्य संपत्ति थी वह भी गाय थी समाज का जो मुख्य अप्राद था वह भी गाय थी क्यों कि गायों की चोरी होती थी और पसू को चुराते थे पड़ी कहा जाता था एक सब्द आ यह घाय छोर को पड़ी कहा जाता था एक सब्दिस्न मैं आता था सब्द गाय सब्सक्राइब क्या था कुछ जानना या बताना चाहाएगा सब्द्द गाय सब्द क्या था क्लाइन हमने लिखा था कि उनके जीवन का हार क्या था तो आ्रियों के जीवन का जिम्मों क्या धार था वो पसूचारण था वह अरत्रव्मस था भी उनकी पसूचारण ही थी मतलब इसका मतलब यह है की आर्यों को क्रिशी का ग्यान नहीं था आर्यों को क्रिशी का ग्यान नहीं था आर्यों को क्रिशी ग्यान नहीं था रिग्वेत के पहले मंडल में उलेख मिलता है जिसमें छोटी छोटी नहरो अर्थात पुल्या का उलेख है इसका मतल़ लोग परचित थे क्रिशी के लिए चासनी हल से बनी नाली को शीता हल को लाधन जुतवे खेत को छेत्र हलवाहे को कीवास कहा गया मतलब रिगिवेत के पहले मंडल में किर्शी का उलेग भी मिलता है किर्शी का ग्यान तो नहीं था ऐसा इस पस्ट होता है कि उत पसुचारण थे वे क्या थे पसुचारण थे लेकिन फिर भी एक जगह आपको सिक्र मिलता है मैंने आपको नहीं बताया खोby filthy क्या जिक्र मिलता कहां अ भुट की पहले मंदल मेंرة क्या मिलता है अ रिवेल रोग। कि शुशी का ग्यान था आर्यों को क्रिशी का ग्यान था हम कैसे का सकता है कि इसमें छोड़ी छोड़ी नहरा था कुल्या का उल्यक्ष मिला है कुल्या का मतलब क्या था है आपके छोटी छोटी नहर छोटी छोटी नहर का जिक्र मिला इसका मतलब कि लोग किसे क्रिशी से परचित थे इसका मतलब क्या था लोग किसी से परचित थे यह असपश्ट होता है और वहां पर कुछा सब्द है जो मैं आपको यहां लिखना चाहूंगा यहां पर कुछ सब्द हैं वेंगे शब्द आपको लिखना जरूरी है कृसी थे तो इसलिए यह लाईन आक Спो समझने के लिए ही था जानना जरूरी थागी में पढ़ारों कॉंसेप्ट आपका क्लियर होना चाहिए था चहरसणी ये पूछा जाता है चहरसणी का मतलब क्या था क्रिशी के लिए चहरसणी सब्देका प्रियोग हुआ था शीता किसे कहते थे हल से बनी नाली को शीता कहा जाता था हल को लांगहन कहते थे अच्छा मैं लिख दू क्या क्रिशी के लिए क्रिशी के लिए चहरसणी सब्देका प्रियोग करते थे वहीं सीता हल से बनी नाली हल से बनी नाली के लिए सीता सब्दे का प्रयोगत लाघन क्या था लाघन हल के लिए लाघन सब्दे का प्रयोग करते थे अब छेत किसे कहते थे जूते हुए खेत किवाज किसे कहते थे खलवाहे को इस प्रकार हम लोगों ने देखा हम लोगों ने पढ़ा हम लोगों ने समझा कि क्या क्या इस्तितिया थी क्या क्या चीज़े हमारे लिए काफी महत्रपूर्ण थी जो परिक्षा के लिए कठा कर सकते हैं अब हम इसके राजनेतिक संग्टन की बात करते हैं आप लोग इसे लिख लिएगा क्या आप लोग लिख रहे हैं कि नहीं सभी की इस पोटेंटिसे में बार बार करो लिख ली जाएगा नेतिक आजनेतिक संग्टन अंग्टन भी लिखा जा सकता है अब यह भी लाइन आपके लिए इसके बारे में भी थोड़ा सद्ध्यान करेंगे और आप नोट्स बना रहे तो नोट्स बना भी लिएगा अरे जब भारत आये न तो विभीन प्रकार के जनों में भाजी थे जिनका प्रधान राजन या अन्युपादियां पूर्भेत्ता मैं दुर्गों को भेदक जनश्य गोपता मने जनों का रच्छक तो कुछ सब्दावलियां मैं यह आप लिखूंगा जो आपके लिए कुछ सब्दावलियां हैं जो आपको सभी को परहें लिखने और जानने जरूरी है इसमें भारत जब आये तो विभीन जनों भाजी थे प्रधान क्या होता था राजन माने जब आरे भारत में आए तो विभीन जन में बटे हुए थे जिनका प्रधान राजन होता था अलुपाधियां जिश्यम पूर्भेता कहते थे क्या कहते थे पूर्भेता मने दुर्व को भेदने वाले को पूर्भेता कहते हैं जनश गोपता जनश गोपता मने जनों का रच्छा तो यह कुछ ऐसी सब्दावन हैं जो परिच्छा में पूछ ले जाते हैं ए राजणीतिक संगतन की सब्सें चोटीक और कुल कर ए है यहाँ पर परिछा में पूछ ले आता है कुल का मतलब यहाँ पर क्या था कुल मैं ने बताया भी यह राजणीतिक संगतन सब्सक्री क्यक् sol माने क्या था परिवार कुलप क्या था परिवार का मुख्या कुलप था कई कुलों का जो शमू था वो ग्राम क्यालाता था यह क्या था कुलों का शमू कुलों का जो शमू था उसे ग्राम कहा जाता और ग्राओं का जो मुख्या था उसे धाध ग्रामों का मुख्या यह विए महने आर्योन की स्वस्य चोटी काई जन ठाथ जिसका मतलब क्या था कि जन का मतलब परिवार था जो राजितिक संगटन की सभथे छोटी इक्ढ़ी थी। उसके बाद परिवार का मुखिया को हम कुलर केहते थे। और कई परिवारों को मिलाकर कई कुलों को मिलाकर जो सम्मु बनता था उसे क्या कहते थे। ग्राम कहते थे और ग्राम का जो मुख्या होता था उसे ग्रामडी कहते थे अब पिर आता है कि सर कई गाओं को मिला कर क्या बनता था कई गाउं को मिलाकर विश बनता था क्या बनता था विश अगर यहां साब के परिच्छा में शवाल आजए विश तो क्या हो जाएगा गाउं का या ग्राम का जो शमू था जो गाउं का शमू था उसे विश कहते जिसका मुख्या विश पती होता था विश पती विश पती माने विश का मुख्या विश का मुख्या जो था विश पती कहला था क्या कहला था विश पती कहला था कई विश मिलकर कभीले बढ़ते थे कई विश मिलकर कबीले बनाते थे जिसका प्रधान राजन होता था लिखना चाहिए लिखने जाएगा कि कई कबीले जो थे मिलकर कई विश मिलकर कबीले बनाते थे जिनका मुख्या राजन होता था राजन निरंकुस नहीं था, राजन पर सभा और समिति जैसी, राजनेतिक संस्थाएं नियंत्रण रखती थी, तो ये आप लोग लिखना चाहें, तो लिख लीजेगा, कई विश मिलकर जन अर्थात कबीले करने मार करते थे, मैंने कई विश मिलकर जन बनाते थे, मैंने कई विश, कई विश से जन बनता था, या कबीला बनता, अब कबीले का मुख्या, राजन, कबीले का मुख्या, कबीले का मुख्या राजन था, निरंकुस नहीं था राजन, इस बस सभा और समीती जैसी, राजनेती संस्थाइन यंत्रा रखती थी, आप चाहें चितना लिख लीजेगा, या आप चाहें इसके स्किन सोट कर लीजेगा, जो भी आकोश रही लगें, अब कुछ और, चीज अगर आप लिखना चाहें, तो लिख सकते हैं, जो आपके परिच्छाग ले इन्पॉर्टेंट है, शभा क्या था? शभा थी, समिती थी, शभा क्या था? पुल सभा अगर पूछ लिया जाए तो, बृद्जन ये कुलीन लोगों की संस्था थी, शभा क्या थी? बृद्जन, कुलीन लोगों की एक संस्था थी, जिसमें इस्त्री भाग नहीं लेती थी, जिसमें इस्त्री जो है, वो भाग नहीं लेती थी, एक समिती था, ये समिती क्या था? राजा के चुनों में युगदान, राजा के चुनों में युगदान यो शामा ने जलका, ये प्रतिन्दित नों करती थी, विदत था विदत क्या था इसान था उसके बाद इशान भी था वो भी लिख दे रहो मैं विदत रुगिवेत की सबसे प्राचीन सहंस्ता थी और उसके अध्धच को इशान कहते थे उसके अध्यच क्या कहते थे इसान कहते थे यह बहुत इंपोर्टन्ट है सभी के लिए फिर असपर्स इसमें आता है वह यह जो में फॉलन पॉर्टव स्कूर्व से आला गुप्टचा यदि नियुकर करता है कोई बता सकता हम वासर्त प्रत पिकky है तेश्य लात़ है एए ठाल हनुरु ऑद सुबर्ला है एचार्य यदिकारी है चारागा अधिकारी था राजा जो गविलों की सभरीदि के लिए यजय आधिकान उस्ठान करता था यह किराता था बाली है पूछा जाता है कि बालि क्या था ऐसे बाली राजा को दिया जाने वाला उपहार राजा को दिया जाने लोगे उपहार उसे बली कहा जाता था वाली कहीं कहीं लिखा गया एक दस्वों मंडली बारे मैंने पढ़ा हुआ था आपने भी पढ़ा हुआ था रगिवेट काल की सबसे महत्पुण घटना दस राज की युद्ध था बने दस राजाओं की युद्ध था जो परुषणी जिसे रावी ने दी कहा जाता है आज का रावी तब का परुषणी ने दी के तटपर भरतवंस तृच्शुवंस के राजा सुदाफ और अन्य दस र इस युद्ध में दोनों तरफ आरे और अनारे दोनों सामिल थे इस युद्ध का जो मुखे कारण था पुरोहित विश्वमित्र को हटाना था जिन्होंने दस जनों को संग्डित क्या था तुन्हें हटाने के नाते यह युद्ध हुआ था और जो भरत वंस्त्रिवंसु के राजा सुदास और अन्य दस राजांग बिछ लड़ा गया युद्ध में भरत जन के नाम पर ही हमारे देश का नाम भरत पड़ा तो यहां तक अगर आपके मन में कोई प्रश्ण हो कोई संसय हो ता पूश्ट है दसराज जो दसराज की युद्ध में आर्यो अनारे दोनों थे दस जन कौन कोन थे परिक्ष्ण पूछा यह दर दस जन लिखना तो लिखने जहेगे दस जन कौन थे कई बार लोग पूछे दस जन कौन थे पूरू, यदू, पूरू, यदू, अनू, द्रहू, तुरुवस, आलीन, पकत, भनालस, विलाशी और श्रिव, ये दस जन थे, और दूसरी तरफ भरत जन, जिसके राजा सुदास थे, इनका निवास सरस्वती यमना के बीच, सुदास द्वारा पुरोहित विश्वामित्र को हटाकर वसिष्ट को पुरोहित बनाना ही इस दसराज जिद्ध का सबसे बाराकार था, ये कई बार परिच्छों में आते हैं, जब लिखित परिच्छा होती जहांपे, वहां पर ये आपके लिए थोड़ी सी शमस्या कर देती जबके सबके निवाज अस्थान अलग लगते, एक छोटा सा लाइन मैं ने डाला था, इसके पहले स्यादाक को ध्यान हो गया, आर्यों की संस्कृति, इनकी समाजिक दशा घरम देखें, आर्यों की जो समाजिक दशा थी, लिख सकते हैं कि, रिग वैदी काली समाजिक दश समाजिक दशा क्या थी, अगर आप चाहें तो मैं बोलता रहूंगा तो आप लिख सकते हैं, वैदी काली समाजिक दशा है, आप नहीं है न, मिनिट, चलि मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, वैदी कालीन समाजिक दशा है, वैदी कालीन समाजिक दशा है, यह हडी है, वैदी कालीन समाजिक दशा फृतस अदवल ने परिवार में, मुख्या पूर्ण नियंतर्ण होता था, परिवार में मुख्या का पूर्ण, पुरी तरह से नियंतर्ण होता था, प्रथम मंडल में मिलता है कि एक पिता अपने पुत्रों को सव गायों के बदले बेच देता है तो यहाँ पर एक लाइन हम लोगों ने पढ़ा था याद होगा सत गाय साइद आपको याद होगा सत गाय क्या था मनें पहले मंडल में मिलता है कि एक पिता अपने पुत्रों को सव गायों के बदले बेच देता है जिसे राजा हरिस्चंद मानो बली के लिए खरीता है चुकि कबीले की ताकत पुर्षों की संख्या पर मापी जाती है मापी जाती थी इसलिए पुत्र प्राप्ति की कामना की जाती थी वैदिक काली की जो समाजीक दसा तुस्प में महिलाओं की दसा बहुती निम्न थी उन्हें पुर्षों के समान ना राजनेतिक ना समाजीक ना आर्थीक ना धार्मीक ना सच्चिक अधिकार नहीं थी मने रिग्वैदि काल में महिलाओं की दसाजोती भोती निम्ह थी इसमें पुर्षों के समालों ने कोई अधिकार नहीं थे चैया वो राजनेती को धार्मे को समाजी को सच्ची को कोई भी अधिकार उन्हें नहीं था समाज में बिध्वा बिवा बहु बिवा दहेज प्रथा यो नियोग प्रथा आधिका प्रचलन जोरो प्रथा समाज में बिध्वा बिवा का बहु बिवा दहेज प्रथा और नियोग प्रथा का ही प्रचलन भोता है था परदा प्रथा लेकिन पहले जान लेजेगा नियोग प्रथा क्या थी चाहद आपके भी मन में आ रहे नियोग प्रथा तो नियोग प्रथा अपुत्र इस्त्री अपुत्र इस्त्री अपने मृत्र पती के भाईय रक्त समंधी के साथ अनुबंद विवा करती थी इसमें उत्पन पुत्र को च्छित्रज कहा गया नियोग प्रथा में इसमें क्या था अपुत्र इस्त्री अपने मृत्र पती के भाईय उसके रक्त समंधी के साथ पुनरभू को पुनरभू कहा जाता था इससे उत्पन्पुत्र को पुनरभू कहा गया। लिख लीजिएगा यह नोट्स में भी आपको मिल जाएगा कान्या की बिदाई कि समय दिये जाने वाले उपहार को वहत्तु कहा गया दहीच कहा गया लेक्षरी दे रहा हो लेक्षरी लग जाएगा क्लासिश काफी लंबी हो गई है रिगवेद में इस्त्री को जाय दस्तम कहा गया इस्त्री की घर है वह ग्री हस्ती है उसके बिना जीवनी कलपना शंभव नहीं है यह कहा गया रिगवेद में कहा गया है इस्त्री जाय दस्तम कहा गया सिच्छा की बात की जाए तो गुरुकुल में सिच्छा मौकिक दे जाती थी ठीक है वैसे जब हम वेदू की बात करते हैं तो कई चीजें हमारे सामने भी आती हैं और आपने भी पड़ा होगा आकास के देउता थे अंतिस्ट के देउता थे पाताल के देउता थे उनको भी लिखेंगे वैसे नोट्स में आपको मिल जाएंगे अगनी देवता तीनों में थे अगनी आहोतियों दोर अपनी भावना देवता दलों पहुचाते थे औरस किसे कहते थे वैद पुत्र को औरस कहते थे कानीन किसी कहते थे पिता के पास घर में रहने वाली कण्या से किसी पुरुस दौरा गप्त रुफ से उत्पर्न होता था उसे कालीन कहते थे शहोदर किसी पर पुरुस दौरा गप्त untukernah को शहोदर कहते थे एक सवाल आता है कि रिग्वैदिक कालीन प्रमुख देवता कौन से क्या आपके भी मनिमें आता है रिग्वैदिक कालीन प्रमुख देवता रिग्वैदिक कालीन प्रमुख देवता आईए देखते हैं प्रमुख देवता कौन कौन से थे सबसे पहला इंद्र पहला कौन थे इंद्र थे यह सबसे प्रमुख देवता हमें से एक थे देवता इंद्र रगिवेट के दुद्र पचास सुक्तों में इंद्र की ससुति की गई है इंद्र को युद्ध का देवता भेता सुरहंटा वर्षा का देवता शोम को पान करने वाला सुपामा पूर्भित दुर्गों को भेदने वाला मधुवान दानी सत्कृती मैं एक सो सक्तियों का श्वामी वज्धारी आदी कहा गया है इभी कहा गया कि वज्ध के निर्माल करता वरिष्टी रिशीद है दूसरे जो मैं अगने थे दोसो सुक्त रिगिवेत का मंत्र अगनी से शुरू होता है। देवताओं और मानों के बीच अगनी माध्यम का कारे करता था। अगनी की उपादियां अतिति, पत्कृता, ग्रीपति, फिने दत्मने सोने के दात वाला आती था। तो वैदिक काल जो धार्मिक दसा थी उनमें अगर हम देखें तो कई चीजे मिलती हैं वैसे जो वैदिक काल में घूम का सिच्छा देते थे। उन्हें चरक कहते थे। लग आपको याद होगा। वैदिक च्छात्रों को सम्हिक रुप से माडवक कहा गया। नैस्टिक च्छात्र जो थे संपूर जीवन अध्धन करते थे। कुर्वान जो च्छात्र थे सिच्छा के बाद ग्रहत जीवन में जाते थे। ब्रहम आदिनिया च्छात्र हैं संपूर जीवन अध्धन करते थे। करें अचाक बिवा क्या था उसमें दो तरह की बिवा होता था। अनुलोम उच्छ Warg Pुरूस निम्नवरकन्या उपतिलोम निम्नवरग पुरूस कुछ व collagen तो रिगवय्दि काल में बीवा के दो तरह थे अनुलोम और अनुलोण मैं उच्चवर्ग पुरुस निम्नवर कण्या उपतिलोग मैं निम्नवर पूरुस उच्वर्ग कया तो वैधिक कायलेंगे जो देहता हम लोग पढ़े तो समने हमें देखा सबसे प्रमुग जो देवता थे वह कौन थे इंदर थे उसके बाद अगनी आते हैं क्योंकि रिगिवेद में कुल 33 देवताओं का उलेख है शबी देवता प्रकित सक्तियों के प्रतीक थे जिन परमानमी गुण और वोपियन थे इसके बाद तीसरे जिद्ध होता थे वह वरुन थे जिनका तीस सुक्तियों में नाम था वरुन देटा के हम बात करें तो तीस सुक्तिय थे इनका नाम जो था रित गुपा रित नैतिक नैतिक नियम का सरचक पापियों को डंड देने वाला पित्वी पर मौझूद जलश्वामी वरुन को जिन्द आवेस्ता में जिन्द आवेस्ता सुरॉत में जिक्र के था इरा पास्त्र अस्तंबो वाले भौन में रहने वाला उसके बाद शोम है उसके बाद पूशन है यह भी परिच्छा में पूछे आते हैं सुम नवा मंडल सुम को समर्पित है इसे वनस्पत्तियों और आसदियों को श्वामी कहा गया है शोमक सक्ति वर्दक पे था पूशन क्या था पूशन यह पस्तू की देउता थे जो बाद में सुद्रों का देउता बन जाते हैं इनके रत को बकरे खीषते थे ब्रैस्पति प्रिथिवी ब्रैस्पति प्रिथिवी देवियां यह रिग्वेदिक कालिन देउता थे यह कद्योता ब्रैस्पति कहा जाता था रात्र की देवी प्रिथिवीव कहा जाता था और जिसमें हमने देखा कि कुछ देवियों का विउल्येक मिला है अरिवेद के काल में अधिति जो थी देव की माता अनावी वन देवी इला अहुति की देवी पिशान वनस्पति की देवी थी और आपको जान कहरानी होगी अफसराओं और परिजयों का जिक भी रिग्वेदिक कालि मिलता है सबसे अधिक प्रसिद्ध और सुन्दर वैदिक अफसरा उर्वर्सी थी तो यहां तक हम लोगों ने कुछ महत्यपूर्ण चीजों को पढ़ा उर्वर्सी लिख लीजेगों इसे उर्वर्सी के बारे मैंने उपत बताई दिया तो यहां पर हम लोगों ने कुछ महत्यपूर्ण चीजे पढ़े लिया देख ले और जान लिया अब अगर यहां पर देखें शुरुआत में हम लोगों ने कुछ चीजे डिसकस किया हुआ था एक बात मैं आपको थोड़ा सा चीज मैं बताना चाहूंगा कि जो लोग अभ भी लोग जोइन कर लेजएगा तो जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं फेस्बुक पर या इस्टाग्राम पर यूटूब पर कहीं भी देख रहे हैं या यह लर्नी पर आप इसे टेलीगराम पर चाहिए ताकि सभी क्लास के नोट्स लिंक वीडियो एक बार में सभी लोग और NCRT के सभी नोट्स हिंद्यों गरेजी दोनों मेडिया में उपलब्ध हैं इसके अलाम आप NCRT की नोट्स भी 6 से लेकर बारत तक किसी मीडिया में प्राप्त कर सकते हैं जो आप नमबर दिया गया है साध्य आपके खामा जाए ठीक जो लोगी लाइब देख आपकी परिच्चा है शवाल पूछे जाते हैं और हम चाहते हैं जहां से भी सवाल है उन चीज़ों को तयार रखना होगा जो लोगी वीडियो देख रहे हैं इसमें सामविवेद में इस राग और मंत्रों का वेद का जाता है मंत्रों वाला भी इसमें 1540 स्लोक है 75 स्लोक को छोड़कर सभी रिग वेद से लिए यह आपके लिए इनपोर्टेंट है इसे भारती सास्त्री संगीत और नित्य का मूल माना जाता है माने भारती संगीत का जनक हम शामवेद को मानते हैं इसमें ब्राम्हर ठांडे कणविश और इसका गुवेद गंधर वेद शंगीत है यह बहुत इंपोर्टेंट है यहां से परिक्षा में शवाल आते हैं आगे कर हम देखें तो यह देखें सामवेद का यह जुरुवेद का मतलब होता है पूजा ज्यान इसके दो प्रकार है क्रिष्ण काला या गाहरा क्रिष्ण के पास चंदों का एक अब्यवस्तित अश्पस्ट दिवित संग रहा है सुक्ल ने चंदों को ब्यवस्तित अश्पस्ट किया है यह जुरुवेद कि आपके खाम का उतस्की सोट कर लेजिए अथरवेद यह अथरवन मनें तत्पुरुष समाश है यह भी पूछ रहता परिक्षम अथरवेद को उनसा समाश है तत्पुरुष समाश है इसे 20 कांडों पाठों में भाजी था जो 36 प्रपाठकों में भी भा जादू टोने वाला वीद कहा जाता यह जादू है तो ने वाला वेद कहां जाता है प्रिच्छा में पूछे आप लिखें चाहना लिखें आपकी मरे जी यह था वैदिक का उपनिशत क्या है यह भी देख लेते हैं आप थोड़ा सा इसे आमतोर पर विदांत यहां वेद क अंत कहा जाता है कि इlower ऊपनिषत को कूल 108 विरिधाराने और धांडोगे दो सबसे पुराणे उपनिषत अत्मन और चितना के निर्मार के बारे में बात करता तो ये PPT थी जिसको मुझे पढ़ाना था लेकिन मैंने आपको lecture के माध्यम से पढ़ाया और मैंने पूरी कोशिश की कि मैं पूरी lecture को कवर कर दूँ आपका notes भी बनकर तयार हो जाया आपकी सेस्थान और क्लास भी अच्छे से डिसकस हो जाया है पुरान के बारे हों लोगों ने पढ़ा है यह बहुत बिस्त्रित और इसमें 18 मुख्य पुराण है आठ सहायक पुराण है इसमें चार योगों का उलेक है कृत त्रिता दौपा रोख करियो यह बहुत हो सकते हैं रामाय यह सबसे कुन करके नाम से जाना है जाता था पूचा जा जाता इसका प्राम्भ 6,000 इस लोकों से हुआ है और अलग अलग समय में अनेक परियोतों के बाद कुल 24,000 इस लोग हो चुके हैं राम आयड में शांती पर भारती महाकाव्य महाभारत की अठार पुस्तकों में से बारामा है शांती पर बहुत ज्यादा परिच्छा में पूछा जाता है हुआ हम लोगों ने वैदिक काल पढ़ लिया वैदिक काल अधर्म है अब धर्म हो गया हमारा यह वैदिकाल के दस अवतार अच्छा यह उत्तर वैदिकाल आ गया रुख जाए अच्छा उत्तर वैदिकाल अभी नीचे है एक मिनिट रुखेगा अप लोग अब हम लोग पढ़ेंगे धर्म अब लोग लंबी क्लास हो गया अगर मैं धर्म की बात करें तो इंद्र विजली गरश्ट उफानों बारिस की देवत्ता उपर मैंने भी पढ़ाया लक्षर की माद्र पर वेद में इंद्र की सस्तुती 250 तीन सो बार भी कहीं कहीं आपको मिल जाएगी जैसा कि मैंने पताया थो उन्होंने हल को भगवान की रूप में भी जाना जाता है रुद्र संगहार की देवत्ता है रोगों से मुक्ति दिलाने के लिए इनकी पूजा की जाती है वरुण जल और नतिकता की देवत्ता है अभी उपर हम लोगों डिश्कस किया उन्होंने लावकिक विवस्था और नियमों को बनाया अन जान आए को अनने देखता है वायू की देखता वायू की देखता शूरी जीवन के शुरत की देखता है आधिती विद्योत्तावं की माता अगनी अगनी की दियोता, पुशन सुद्रों की दियोता, उपर मैंने लिखा था भी, उशा भोर की दिवी, विश्वनु शूर का एक रूप है, मारूत पवन की दियोता, प्रजापतिया, आदिपुरु सरवोचिश्वर है, इसके इन सोट कर सकते हैं, धर्म में देखी, पुरानों के अनुशार जल में दूभी पित्वी को बचाने के लिए भगवान विश्वनु ने किसका धा धारन क्या था, वर्हा का रूप धारन किया था, वरा शुमर, हिंदु भगवान विश्वन के 10 आतर है, हिंदु सास्त्रों की अनुशार, शुमर, वलिदान के शभी पहलो का प्रतीक है भगवान विश्वनों के दस अतार ये परिक्षा में पूछ ले जाते हैं पहला अतार मत्स मचली दूसरा कर्म कच्छुगा तीसरा वरा शुवर चौथा नर्शिंग मनुश्य पांचवा वामन बौना चठाव पर्शो राम एंग्रिमेंट भगवान राम परफेक्ट मैं आठाव भगवान कि दिव्य राजनेता नवा गौतम बुद्ध एशिया का प प्राचीन नाम इंडस सिंदू को जेलम वितस्ता चिनाप अस्कनी रावी पर पुरुषणी ब्याज विपासा सतल सुत्रदी घागर का सच्वती किष्णा किष्णावेनी नर्मदा का नामादे लूनी का सगर्मती बेतवा का वेत्रमती चंबल का चर्मकवती कंड़क का कुंभा श्वात का श्वास्तु तो आप इन नदियों के नाम लिख लेते प्राचीन और वर्तमान नाम परिक्षा में पूछे जाते हैं मिलान करने के लिए पूर्ट वाले आधी तरस ही परिक्षा में आते हैं महत्पडविंदु क्या था यहां से एक बार हम लोग देख लेते हैं रिख वैदिक नियम और उनके अर्थ अवेस्ता इरानी भासाम सबसे पुराना पार्ट नदी तरणा सरस्वती नदी का दूसरा नाम दास्या दश्यू आरियन प्रवास के दौरान भारत की जो मुल्य निवासी को दास्या दश्यू कहा गया अब यहीं से अगला टॉपिक है उत्तर वैदिक काउसल हो जाता है जो हम लोग क्या करेंगे अगले सेसं में अगले लैक्षर में पढ़ेंगे आगे की स्रीज में पढ़ेंगे अभी तक आज क्लसें जो था वैदिक काल था अब इसकी आप नोट्स बना लिजेगा इसकी पूरी वीडियो अपन अब लोग अपना बेश्ट और बहता देते रहेगा उसके बाद पूरी स्रीज खतम हो जाएगी हम बीच बीच में कुछ चूड़ जाते हैं उनको जोड़ने वाले टॉपिक हम लेका राएंगे अंतरा टाइप का होता जो आपकी लिखित परिच्छा के लोग योगी होगा रिटेन एक जाम के लिए तो उसको हम बीच में एड लास्ट वीडियो जब पूरा सेशन स्लाइड खता मुझे स्लाइड में जोड़ देंगे फिर इसके MCQ सेरीज भी लेका रहेंगे और हम प्रश्णों की संख्या भी आपको देते रहेंगे ताकि किस तरह से प्रश्णों जाए हिंद जाए भारत थेंक्यों शेविका